अगर आप पब्जी लवर हैं तो ये वीडियो आपको एंड तक जुरूर देखनी चाहिए क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए एक खुश ख़वरी लेके आया हूं तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो पब्जी मुवाइल और पब्जी मुवाइल लाइट बारत सरकार ने स्टमबर में बैंड कर दिया था प्रंतू उसके बाद 30 अक्तूबर को पब्जी मुवाइल बारत में पूरी तरह बंद हो गई थी क्योंकि कंपनी ने बारतिय सर्बर को ही बंद कर दिया था बहीं अब ख़वर आ रही है कि दिसंबर तक किसी भी हाल में PUBG Mobile बारत में लांच हो सकती है एक अंगरेजी टेक बैपसाइड की रिपोर्ट के मताबिक PUBG Mobile साल 2020 के आंत तक बारत में बापसी कर सकती है अमीद है कि बारत में बापसी को लेकर कंपणी रविवार तक अधिकारिक गोशना भी कर देगी रिपोर्ट में कहा गया है कि PUBG Corporation PUBG Mobile की बारत में बापसी को लेकर Global Cloud Service Provider से बात कर रही है इसके अलावा केई स्टीमर से भी बात चल रही है PUBG ने अपने आफिस के लिए LinkedIn पर बेकैंसिस भी निकाली है इससे सौफ जाहिर होता है कि PUBG Mobile बारत में बापस से लाउच हो जाएगी PUBG Game Develop करने वाली कंपणी PUBG Corporation ने चीन की Tencent Game से नाता तोड़ दिया है क्योंकि उससे PUBG Develop करने वाली कंपणी PUBG Corporation को काफी जादा नुक्सान हुआ है इसलिए PUBG ने अपना नाता Tencent कंपणी से तोड़ दिया है इसके बाद ही बारत में PUBG की बापसी की ख़बर आ रही थी बारत में PUBG बैंड होने के बाद चाइना की गेम कंपणी Tencent को 2.48 लाग करोड रुपे का गाटा हुआ है PUBG को साल 2018 में बारत में लांच किया गया था और साल 2020 में बैंड होने तक पूरी दुरिया में PUBG के 24 फिस्दी जूजर बारत के थे अगर आपके मन में कोई confusion है तो हमें comment वाक्स में जरूर बताएं इसी तरह की और भी वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं और well icon प्रेस कर सकते हैं ताकि आने वाली हर वीडियो आप देख सकें मिलते हैं किसी नई वीडियो में ने टापिक के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई